जीतने वाले कभी बहाना नहीं बनाते, बहाना बनाने वाले कभी जीतते नहीं। तो दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं Prithvi Shaw के बारे में। देखा जाए तो कई लोग एक अच्छा क्रिकेटर बनने का सपना देखते हैं, लेकिन उनमें से कुछ गिने चुने लोग ही अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करके अपनी मेहनत और किस्मत के दम पर क्रिकेट के क्षेत्र में आगे बढ़कर एक नई पहचान बनाने में कामयाब हो जाते हैं। वहीं कुछ खिलाड़ी इस मुकाम तक पहुंचने में असफल रह जाते हैं। वहीं आज हम आपको ऐसे ही एक खिलाड़ी के जीवन के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसने अपनी मेहनत के दम पर महज 14 साल की उम्र में ही क्रिकेट की दुनिया में अपना नाम रोशन किया है। इस महान खिलाड़ी का नाम Prithvi Shaw है, जिसने भारतीय क्रिकेट टीम के लिए खेलते हुए अपने पहले की टेस्ट मैच में शानदार शतक लगाकर न सिर्फ भारतीय क्रिकेट टीम में अपनी जगह बना ली है, बल्कि क्रिकेट के जगत में अपनी प्रतिभा का लोहा भी मनवाया है। इतना ही नहीं, Prithvi Shaw डेब्यू टेस्ट में अपने सबसे कम उम्र के शतक लगाने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज भी बन गए हैं। इसके साथ ही उन्होंने अपना नाम रिकॉर्ड बुक्स में दर्ज करा लिया है। साथ ही साथ वह सचिन तेंदुलकर के बाद टेस्ट क्रिकेट में भारत के लिए शतक बनाने वाले दूसरे बल्लेबाज भी हैं। क्रिकेटर Prithvi Shaw का जन्म 9 नवंबर 1999 को महाराष्ट्र ठाणे के एक मिडिल क्लास परिवार में हुआ था। उनके पिता पंकज शाह एक कपड़े के व्यापारी थे। इसके साथ ही वह एक बड़े क्रिकेट प्रेमी भी थे। वे हमेशा से ही अपने बेटे को क्रिकेटर बनाना चाहते थे, या यूं कहें कि Prithvi Shaw अपने पिता के कारण ही आज इस मुकाम पर पहुंचे हैं। पृथ्वी के परिवार में सब कुछ ठीक चल रहा था कि पृथ्वी जब 4 साल के थे तभी उनकी मां की मृत्यु हो गई, जिससे Prithvi Shaw के परिवार पर दुखों का पहाड़ टूट गया और पृथ्वी को मां की मृत्यु से गहरा सदमा पहुंचा। पर पृथ्वी के पिता ने इस घटना के बाद भी विषम परिस्थितियों में हिम्मत नहीं हारी और वे पृथ्वी की परवरिश में एक मां और पिता दोनों के दायित्व को बखूबी से निभाने लगे। इसके साथ ही उन्होंने कभी बेटे को क्रिकेटर बनाने का सपना देखना नहीं छोड़ा, बल्कि उसे पूरा करने के लिए बचपन से ही वह पृथ्वी के लिए क्रिकेट कोचिंग का इंतजाम करते रहे। उन्होंने महज 5 साल की उम्र में ही पृथ्वी का दाखिला विराट क्रिकेट एकेडमी में करा दिया। Prithvi Shaw आज क्रिकेट की दुनिया में बड़े सितारे बनकर चमके हैं, तो इसके पीछे सबसे बड़ा रोल उनके पिता का ही है। पृथ्वी के करियर के लिए पिता पंकज शाह ने काफ़ी त्याग और बलिदान किया, यहाँ तक कि उन्होंने बेटे को क्रिकेटर बनाने के लिए अपने कारोबार को बंद कर दिया। पृथ्वी के पिता पहले थोक विक्रेता से कपड़े खरीदकर उन्हें सूरत और बड़ौदा में जाकर बेचते थे, पर फिर वह अपना व्यापार छोड़कर मुंबई चले गए। वैसे तो Prithvi Shaw का परिवार असल में बिहार के गांव का रहने वाला था, पर अब वह मुंबई में रहते हैं। Prithvi Shaw की शिक्षा की बात करें तो Prithvi Shaw ने क्रिकेट को अपने जीवन का लक्ष्य बना रखा था, लेकिन इसके बावजूद भी उन्होंने अपनी पढ़ाई के साथ कोई समझौता नहीं किया उन्होंने एमबीएस विद्या मंदिर और रिजवी स्प्रिंगफील्ड हाई स्कूल से अपनी शुरुआती पढ़ाई पूरी की और वह Rizvi college of arts science and commerce से अपनी पढ़ाई की है। Prithvi Shaw के क्रिकेट करियर की बात करें तो बेहतरीन प्रदर्शन से क्रिकेट के जगत में अपनी प्रतिभा का लोहा मनवाने वाले सबसे कम उम्र के भारतीय क्रिकेट टीम के स्टार Prithvi Shaw ने अपने क्रिकेट करियर की शुरुआत मुंबई के सहारा परिसर बीरान से की थी। मुंबई की टीम से खेलते हुए उन्होंने अपने शानदार प्रदर्शन से बीरान टूर्नामेंट में जीत हासिल की थी। रिजवी स्प्रिंगफील्ड में पढ़ाई के दौरान ही उन्हें रिजवी स्प्रिंगफील्ड टीम में कप्तान के रूप में शामिल किया गया, जिसके लिए वे 2012 से 2013 तक खेले और पहली बार फाइनल मैच में एक सौ चौहत्तर रन बनाए, जिसने उन्हें सुर्खियों में ला दिया। इसके बाद Prithvi Shaw मुंबई स्थित मेघ क्रिकेट क्लब के लिए खेलने लगे, जहां उनके कोच राजीव पाठक थे। अप्रैल 2012 में Prithvi Shaw को इंग्लैंड में स्थित चीडेल हुमले स्कूल के लिए खेलने का मौका मिला, जहां उन्होंने 1446 रन बनाए और पहले ही मैच में शतक मारा और पूरे सीजन में अड़सठ विकेट लिए। 1 जनवरी 2017 को फर्स्ट क्लास मैच में डेब्यू करने का मौका मिला, जहां मुंबई के लिए खेलते हुए तमिलनाडु के खिलाफ सेमीफाइनल में 120 रन की शानदार पारी खेली और फाइनल में शतक लगाया। शाह ने लिस्ट के लिए गुजरात के खिलाफ 25 फरवरी 2017 को डेब्यू किया। 2017 के अंत में उन्हें अंडर 19 वर्ल्ड कप के लिए अंडर 19 टीम के लिए शामिल कर कप्तान बनाया गया। आईपीएल के ग्यारहवें संस्करण के लिए 27 जनवरी 2018 को हुई आईपीएल ऑक्शन में दिल्ली डेयरडेविल्स ने एक करोड़ बीस लाख रुपए में Prithvi Shaw को खरीद लिया, जबकि उनकी प्राइस मात्र 20 लाख रुपए थी। तो दोस्तों, अगर आपको Prithvi Shaw की बायोग्राफी पसंद आई हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर करें और comment करके आप बताएं कि आपको यह बायोग्राफी कैसी लगी।